एक बार अपनी सच्ची श्रद्धा से बोलिए ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको पूज्य गुरुदेव द्वारा एक ऐसा उपाय बताने वाली हूँ। इस उपाय को मात्र 11 दिन तक अगर लगातार नियम पूर्वक आप करते हैं तो आपके सारे कार्य सफल हो जाते हैं। कोई भी दुख संकट आपके जीवन में नहीं आता है। लाखों का कर्जा भी आपके ऊपर से उतर जाता है। कोई भी परेशानी आपको नहीं सताती है, चाहे धन से जुड़ी हो या फिर कोई अन्य समस्या हो। व्यापार में उन्नति नहीं है, घाटा जाता है, धन की आवक नहीं है, तो सारे कार्य इस उपाय को करने मात्र से सिद्ध हो जाएंगे। दर्शकों, आपको लगातार 11 दिन तक ये उपाय करना है। उपाय करते समय कोई भी गलती नहीं करनी है। बहुत ही ध्यानपूर्वक आप इस वीडियो को देखें और उपाय को साथ साथ में नोट करते जाएं, जिससे कि आप उपाय करते समय कोई गलती ना करें। अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता, असुर दीन जानकी माता, राम रसायन तुमरे पासा, सदा रहो रघुपति के दासा। दर्शकों, हनुमान जी को अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता कहा जाता है और आज है पूर्णिमा का दिन और आज है हनुमान जी का जन्म उत्सव। ऐसे में इस उपाय को करना बिल्कुल न भूलें। आपको इस उपाय को करने के लिए हनुमान जी की अष्ट सिद्धियों के नाम से एक दीपक जलाना है। ये दीपक आपको कैसे जलाना है, किस तरह जलाना है, आइए जान लेते हैं। देखिए, आपको क्या करना है कि आपको आज से एक नियम बना लेना है, यानी आज पूर्णिमा है, जन्मोत्सव है हनुमान जी का, तो आज से ही आपको एक नियम बनाना है कि आप लगातार 11 दिन तक हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे। इसके लिए आप चाहे तो सुबह किसी भी समय या फिर शाम को किसी भी समय ये पाठ करना प्रारंभ कर सकते हैं। ध्यान रहे, आप सुबह करते हैं तो प्रतिदिन 11 दिन तक आपको सुबह ही करना है, शाम को करते हैं तो लगातार 11 दिन तक शाम को ही ये पाठ करना है। जो समय आप पाठ करने के लिए चुन रहे हैं, जैसे कि रात्रि 9 बजे, तो प्रत्येक दिन रात्रि 9 बजे ही आपको ये पाठ करना होगा। सुबह का समय चुनते हैं 9 बजे का, तो प्रत्येक दिन सुबह 9 बजे आपको ये पाठ करना है। इस पाठ को करने के लिए हनुमान जी की एक मूर्ति रखनी है या फिर मंदिर में भी जाकर आप ये पाठ कर सकते हैं। उसके सामने गाय के घी से एक दीपक जलाना है और हनुमान चालीसा का पाठ करना प्रारंभ कर देना है। पहले दिन जिस इच्छा के साथ ये उपाय करेंगे उस इच्छा को बोलते हुए हनुमान जी से प्रार्थना करेंगे कि आपकी वो इच्छा पूर्ण हो जाए। जब 11 दिन समाप्त हो जाएंगे तो 11वें दिन आपको क्या करना है, हनुमान चालीसा के पाठ को समाप्त होने के बाद 108 बाती का एक दीपक बनाना है और इसमें गाय का घी डालना है। ध्यान रहे, गाय का घी ही आपको डालना है, नहीं मिलता है तो उसके बाद आप कोई भी घी ले सकते हैं, भैंस का भी ले सकते हैं, वो भी गौवंश में ही आता है।
तो कोशिश करें कि जितना संभव हो उतना आपको गाय का घी मिले, नहीं मिलता है तो आप गाय भैंस का भी घी ले सकती हैं। उसके बाद इस 108 बाती के दीपक को हनुमान जी के नाम से आपको हनुमान जी के सामने जला देना है। ऐसा करने से आपका कोई भी कार्य नहीं रुकेगा, हर कार्य में आपको सफलता मिलेगी, आपकी जो मनवांछित इच्छाएं होंगी वे पूर्ण हो जाएंगी। उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे से आपको ये उपाय समझ आया होगा। उपाय अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। नीचे कमेंट में हर हर महादेव अवश्य लिखें।